मैं भारती जनता की ओर से राष्ट संग के लिए शुबकाउन नाओं का संदेश लाया हूँ महासभा के 32 में अजिवेशन के अवसर पर मैं राष्ट संग में भारत की दड़ास्था को पुना व्यत्त करना चाहता हूँ जनता सरकार को शासन की बाग डोट संभाले केवल छे मास हुएं गिर भी इतने अल्प समय में हमारी उपलब्धियां उनलेखनीय हैं भारत में मूलभूत मानव अधिकार पुना पृतिष्ठित हो गए हैं जिस भै और आतंत के वातावरं ने हमारे लोगों को घेर लिया था वो दूर हो गया है ऐसे समवई धानिक कदम उठाए जा रहे हैं जिन से यह निजन सुनिश्चित हो जाए कि लोक तंत्रों बुनियादी आजादी का अब फिर कभी हनन नहीं होगा अध्यक्ष महोदय वसुद है वो कुटमुकी मुकी परिकल्पना बहुत पुरानी है भारत में सदा से हमारा इस धारणा में विश्वास रहा है कि सारा संसार एक परिवार है अनेक अनेक प्रेतनों और कष्टों के बाद सेक्ष राष्ट के रूप में इस वपन के अप्ताकार होने की संभावना है यहां मैं राश्टों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ आम आदमी की पृतिष्ठा और प्रगती मेरे लिए कई अधिक महत्त रखती है अंत्ता हमारी सफलताएं और असफलताएं के वले एक ही माप दंड से ना पी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाच वस्तुता हर नर नारी और बालक के लिए न्याएं और गरिमा की आश्वस्ती देने में प्रेत्रशीलें अफरीका में चनौती स्पष्ट है प्रश्ट ये है कि किसी जंता को स्वतंत्रता और सम्मान के साथ रहने का अनपरनी अधिकार है या रंगभेद में विश्वास रखने वाला अल्पमत किसी विशाल बहुमत पर हमेशा न्याए और दमन करता रहेगा जिस संदेर रंगभेद के सभी रूपों का जड़ से उन्मूलन होना चाहिए हाल में इसराइल ने वेस्ट बेंक और गाजा में नई बस्तियां बसा कर अधिक इस ख्षेत्रों में जनसंख्या परिवर्तन करने का जो प्रैत्र किया है सहिक्ष राष्ट को उसे पूरी तरह स्विकार और रद कर देना चाहिए ये दिन समस्याओं का संतोर जनक और शीगरी समाधान नहीं होता तो इसके दुष प्रैनाम इस ख्षेत्र के बाहर भी फैल सकते है यह तिया अवश्यक है कि जनेवा संबेलन का शीगरी पुना आयूजन किया जाए और उसमें P.L.O. को पृसिनिस्तु दिया जाए अध्यक्ष महोदय भारत सब देशों से मैत्री चाहता है और किसी पर प्रभुत पे स्थापित करना नहीं चाहता भारत न तो आनविक शस्त शक्ति है और न बनना ही चाहता है नई सरकार ने असंदिक शब्दों में इस बात की पुनर घोशना किये हमारी कारिसूची का एक सर्वस्पर्शी विचय जो आगामियनेक वर्षों और दशकों में बना रहेगा वो है मानव का भविश्य मैं भारत की ओर से इस महासभा को आश्वासन देना चाहता हूँ कि हमें एक विश्य के आदर्शों की प्राप्ति और मानव के कल्यान तता उसके गौर्व के लिए क्याग और बलिदान की बेला में कभी पीछे नहीं रहेंगे जय जगत धन्यवाद